सर आपका क्या नाम है?
राहुल।
कहाँ के रहने वाले हो राहुल?
नहीं, दिल्ली से हूँ, लोकल।
दिल्ली के रहने वाले हो। आ, मोदी जी का भाषण सुना आपने अभी जो संसद में दिया उन्होंने दो दिन?
तो उसकी बात कर रहे हैं, मैं भा, भारी हूँ और कीचड़ में कमल खिलेगा। हाँ सुना है।
क्या कहेंगे उसके बारे में? एक, एक जनता की जो है क्या प्रतिक्रिया है उस पर, क्योंकि विपक्ष तो उस पर अब अपने फोटो लगा रहा है।
अब फोटो तो यार कोई भी कहीं भी लगा सकता है, मैं अपनी फ़ोटो यहाँ लगा दूंगा तो ऐसा तो नहीं है कि मेरी वो चीज़ हो जाएगी। बट हाँ, जहाँ तक मोदी जी की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि चीता अकेला ही काफ़ी है। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल, शेर अकेला।
चीता अकेला ही काफी है।
हाँ, चौबीस चौबीस तो मोदी जी का है।
आपका नाम भी राहुल है, Rahul gandhi भी हैं एक Congress से, वो नाराज तो नहीं हो जाएंगे सुन लेंगे तो?
अब हो तो हो, वो उनकी पर्सनल प्रॉब्लम है। ये हमारा भाई, मेरा नाम राहुल है, ऐसा नहीं है कि सब राहुल एक जैसे होते हैं। <laughs> और राहुल जो है मोदी के फ़ैन भी हो सकते हैं और एक्चुअली वो भी हैं। कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो अभी आप उनका हुलिया और शक्ल देखेंगे तो कहीं ना कहीं कॉपी करने की कोशिश करिए। भाषणों में आप देख लीजिए, उनका हुलिया देख लीजिए, उनका थोड़ा लाइफस्टाइल में थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं वो कोशिश कर रहे हैं।
हर कोई जिक्र तो PM modi का कर रहा है, सिसोदिया कह रहे हैं मेरी मैं PM modi के बराबर हो गया हूँ, संजय सिंह अपनी फोटो लगा रहे हैं, मतलब हर कोई के कंपटीशन में नाम तो मोदी का ही आ रहा है।
हाँ देखिए, जो ब्रांड होता है, जो चीज़ होती है ना, नाम उसी का होता है। अब किसी भी चीज़ को उठाकर आप ये नहीं बोल सकते कि ये चीज़ अच्छी है। जो चीज़ अच्छी है वो अच्छी ही रहेगी। और मज़े की बात ये है ना कि जो भी अपोजिशन में है वो सिर्फ एक बंदे के खिलाफ बात कर रहे हैं, तो वो एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है, मुझे ऐसा लगता है।
मैम आपका क्या नाम है?
दिव्या।
आप भी दिल्ली के रहने वाले हैं?
यस।
आप क्या कहेंगे यहाँ पर जो भाषण हुआ, भाषण सुना होगा आपने, आपको क्या क्या अच्छा लगा उसमें?
भाषण मैंने कुछ ज़्यादा तो नहीं सुना, बट वही है कि कीचड़ में कमल खिलेगा। एक्चुअली कमल कीचड़ में ही खिलता है। और अभी आप पूछ रहे थे किसी से कि मोदी जी की इतनी फ़ैन फॉलोइंग क्यों है, तो जो डेवलपमेंट है वो तो है ही। उसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा, चाहूँगी कि, अ, जो हमारे जवान हैं देश के, जो शहीद होके आते थे बेचारे, आज वो <laughs> रहे हैं। सबसे बड़ी बात ये है मोदी जी की, उनको वो फैसिलिटीज़ मिल गई हैं, उनको वो अथॉरिटीज़ मिल गई हैं उनके, इसलिए वो अपना दिखा पा रहे हैं जो उनका मतलब है कि देश के जवान, हमारे इंडिया के जवान कैसे हैं।
क्योंकि उनको वो पावर, बिल्कुल उनको वो पावर दी जा रही है सेना के शौर्य।
पावर है उनके पास, और सबसे बड़ी बात उनके पास अथॉरिटी है, मतलब कि हाँ जाओ जो करना है करो, ये नहीं उनके हाथ पैर बंधे नहीं है, ग-, बंदूक तो है हाथ में लेकिन बंधे नहीं है, छूट है, जाओ ज-, गलत कर रहा है तो आप मार।
आपने सेना के शौर्य की बात करी, दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो उसी शौर्य पर सवाल उठाने वाले कुछ नेता हैं, जैसे Arvind kejriwal की बात की जाए, वो भी अब 24 की तैयारी में है। उनकी पार्टी के कार्यकर्ता तो कहते हैं Modi Vs Kejriwal होगा, और दिल्ली में तो आम आदमी पार्टी की सरकार है,
अब सरकार है वो पता नहीं क्यों है, मैं भी समझ नहीं पा रही हूँ वो बार बार क्यों आ रहे हैं। शायद वो फ्री की चीज़ें दे रहे हैं इस वजह से आ जा रहे हैं, जो भी, बट उनको शर्म आनी चाहिए। अगर वो सेना पे सवाल उठा रहे हैं तो वो मतलब इसमें राजनीति में रहने लायक तो नहीं है।
इसीलिए 24 में आप मोदी जी को देखें।
मोदी जी हैं, हम क्या, I think 90% आपको यही जवाब मिलेगा।
क्या नाम है आपका?
दीपक सोनकर, आजमगढ़ जिले का।
कहाँ के रहने वाले हो? आजमगढ़ uttar pradesh से रहने वाले हो।
अच्छा, कैसे देख रहे हो इस टाइम देश का पॉलिटिकल सिनेरियो? 24 का इलेक्शन आ रहा है, किसको देखना चाहते हो प्रधानमंत्री पद पर?
प्रधानमंत्री पद पे तो ये हमारे मोदी जी रहेंगे।
मोदी जी रहेंगे।
मोदी जी ही बेस्ट हैं।
और जो बाकी लोग इतनी तैयारी कर रहे हैं, Rahul gandhi, mamata बनर्जी, Arvind kejriwal,
तैयारी तो सब लोग करते हैं, बाकी जिसका उम्मीद ज़्यादा रहता है आदमी उसी का नाम लेता है।
अच्छा, क्यों उम्मीद ज्यादा है मोदी जी से?
मोदी जी के काम बहुत किए हैं, विकास अपने भारत में बहुत ज़्यादा हुआ है।
uttar pradesh में आज इन्वेस्टर समिट भी चल रहा है। क्या नाम है आपका?
कन्हैयालाल सोनकर,
कन्हैया लाल सोनकर। कहाँ के रहने वाले हो?
आजमगढ़ जिला, आजमगढ़ जिला फूलपुर।
uttar pradesh के रहने वाले हो। आप किसको देखना चाह रहे हो PM पद पर?
मोदी जी को।
मोदी जी को। कोई कारण होगा क्यों आने चाहिए मोदी जी?
देखिए, वो जनता मतलब डिमांड कर रही है मोदी जी को, मतलब सौ परसेंट में जनता मतलब है कि पचहत्तर परसेंट अस्सी परसेंट से ज़्यादा मोदी जी को सपोर्ट कर रही है।
तो जो विपक्ष ने इतना कोशिश की, इतनी तैयारी की,
वो तो भाई अब सब लोग तैयारी कर ही रहे हैं, लेकिन जनता का उम्मीद बता रहा है कि मोदी जी, मोदी जी पे ज़्यादा चांस लोग कर रहे हैं।
कहाँ के रहने वाले हो?
जी, मैं जिला यूपी मुरादाबाद का रहने वाला हूँ।
यूपी मुरादाबाद के रहने वाले हो। इस समय संसद में बजट सत्र चल रहा है, PM modi ने दो दिन भाषण दिया है और उस भाषण को लेकर के विपक्ष जो अपनी फोटो आगे लगा रहा है। मोदी ने जो है कल कहा कि मैं एक अकेला सब पर भारी हूँ, उस पर कुछ विपक्षी नेता अपनी फोटो लगा रहे हैं, हम सब पर भारी हैं। आपको क्या लग रहा है कौन भारी है?
जी कोई भारी नहीं है, हमें तो जी मोदी जी, मोदी जी भारी हैं। हम मानेंगे हमारे देश में मोदी हैं तो मान लीजिए देश हमारा बहुत प्रगति कर रहा है, बहुत अब अच्छा है। अब ये बीच में कोरोना काल था जो हमारे देश को मुसीबत दिक्कत झेलनी पड़ी, नहीं तो बहुत बढ़िया जी। हम इस टाइम बता नहीं सकते मोदी जी ने बहुत कुछ किया है। और उनके बाद मैं तो यही चाहूँगा, यूपी में हमारे Yogi आदित्यनाथ हैं, यूपी में इतना भ्रष्टाचार अब ख़त्म हो गया है। अब देखिए यूपी में था कितना पहले भ्रष्टाचार था, अब कितना कम है। और मैं तो चाहूँगा यूपी में फिर Yogi आए, मैं तो कहूँगा PM भी Yogi बनाए जाएँ।
ये बहुत नाम चर्चाओं में चल रहा है मोदी के बाद Yogi का। देश में और भी इतने राज्य हैं, इतने मुख्यमंत्री हैं, उनका नाम नहीं चल रहा लेकिन Yogi का चल रहा है। क्या लग रहा है आपको, क्या कारण है इसके पीछे?
इसके पीछे कारण जी ये है, मुझे तो हमारे अखिलेश थे पहले uttar pradesh में, तो जी मानना पड़ेगा थे तो इतना हमारा uttar pradesh तरक्की नहीं कर पाया था। Yogi के हमारे आए हैं Yogi, उन्होंने सब सबको बराबर समझते हैं, सबको समान समझते हैं, कोई बड़ा छोटा नहीं। मैं तो चाहूँगा Yogi सरकार बने।
क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम प्रभात राय।
प्रभात राय। कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं उदयपुर राजस्थान से।
उदयपुर राजस्थान से, सिटी ऑफ लेक्स।
हाँ, सिटी ऑफ लेक्स। यस।
राजस्थान में अभी जो है PM modi जाने वाले हैं, वहाँ पर अभी जो ये हाईवे निकल रहा है इंडस्ट्रियल, जो ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे, उसका उद्घाटन करने वाले हैं। एक राजस्थानी होने के नाते कैसे देख रहे हैं इस चीज़?
बहुत अच्छे से देखते हैं क्योंकि डेवलप के लिए तो कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, और वो अच्छा के लिए आ, जल्दी से जल्दी दिल्ली हम पहुंच सके इसके लिए हाईवे का उद्घाटन करेंगे तो अच्छा ही लगेगा।
दूसरी तरफ वहां पर अभी Congress की सरकार है, तो चुनाव भी आने वाले हैं, अब आप किसकी सरकार बनाना चाहते हैं?
आ, राजस्थान में तो नेक्स्ट टाइम BJP गवर्नमेंट बनेगा।
BJP आई, बदलाव होगा।
हाँ, बदलाव होगा।
अच्छा, अशोक गहलोत जो मुख्यमंत्री हैं वो आज बजट पढ़ रहे थे, उन्होंने पिछले साल का बजट पढ़ दिया, आठ मिनट पिछले साल का बजट पढ़ते रहे वो।
नहीं, उनका क्या कभी का, क्या बोलते हैं, कब क्या करते हैं वो मालूम नहीं पड़ता है। उनका अंदर ही भी मामला कभी टकराव है, उनका टकराव रहता है।
सचिन पायलट के साथ।
तो हम सोचते हैं next time BJP is coming Rajasthan.
चलिए, आपने राज्य का बता दिया, अब केंद्र का बता दो। Rahul gandhi ने बहुत मेहनत की वहाँ भारत जोड़ो यात्रा में।
हाँ, उनका पर्सनालिटी मेहनत करना चाहिए, मेहनत से पर्सनालिटीज बढ़ते हैं, लेकिन next time prime minister is narendra modi. He think uh, new India and developed India. So I want to uh, next Prime Minister Narendra Modi.
आपने भाषण सुने अभी जो loksabha rajyasabha में भाषण हुए दो आपकी क्या टिप्पणी है इस भाषण पर?
Yes, yes.
विपक्ष लगातार हंगामा करता रहा PM modi भाषण।
नहीं, देखो, विपक्ष का काम ही है हंगामा करना, लेकिन ऐसे नहीं जो हर काम के लिए, हर डेवलप के लिए ही हंगामा करना, हर डेवलप के लिए कोई तो स्वीकार करना पड़ेगा जो देश के लिए अच्छा ही कर रहा है, लेकिन विपक्ष ऐसे कर रहा है जो हर काम के लिए उन लोगों को हंगामा करते रहा बा उसका विरोध करना, ये ठीक नहीं है। कुछ तो ऐसे करना चाहिए जो अच्छा ही काम है उसके लिए आ, सरकार का साथ भी देना चाहिए।
क्या नाम है आपका?
सनाउल्ला।
कहाँ के रहने वाले हो?
बिहार।
बिहार। बिहार में कहाँ के?
सुपौल जिला।
अच्छा, अब क्या मूड है इस बार 24 में किसको लाना चाह रहे हो PM पद पर?
किसको लाना चाह रहे हैं? जिसकी सत्ता होगी उसी की सरकार होगी।
फिर भी आपके हिसाब से कौन आना चाहिए?
हैं?
कौन आना चाहिए?
अब तो उसी के मर्जी होगा, जिसका नसीब अच्छा होगा वही आ सकता है।
अच्छा, अभी आपने अपना फाइनल नहीं किया कौन?
नहीं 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 नहीं, उसमें नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अभी करें तो कुछ और भी हो सकता है, इसलिए जिसका नसीब में जो होगा वो हो सकता है।
सर क्या नाम है आपका?
मुकेश।
कहाँ के रहने वाले हैं?
यूपी का हूँ।
यूपी के रहने वाले हैं। सर यूपी की क्या आवाज है अब 24 इलेक्शन के लिए?
क्या हाल है, वही है कौन Yogi.
Yogi, मोदी के बाद Yogi.
हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा, क्या कारण है Yogi क्यों?
क्यों, सब गुंडा राज खत्म हो चुका है सब।
गुंडा राज खत्म होगा।
हाँ।
सर क्या नाम है आपका?
राजेंद्र मलिक,
राजेंद्र जी, कहाँ के रहने वाले हैं?
शामली जिला।
शामली uttar pradesh के रहने वाले हैं। 2024 का चुनाव आ रहा है, सभी पार्टियां तैयारी कर रहे हैं, BJP, Congress. आप एक जनता होने के नाते जो है किसको चुनना चाहते हैं, कौन आना चाहिए PM पर?
PM पद पर तो भाई राहुल आना चाह।
Rahul gandhi आना चाहिए। अच्छा, क्या लग रहा है आपको कि ये प्रैक्टिकली,
इनने इनने किसानों की हालत खराब कर दी।
क्या लग रहा है आपको Rahul gandhi के नेतृत्व में जो है विपक्ष एकजुट हो पाएगा, आ पाएगा एक साथ एक मंच पर?
हाँ तो ऐसा क्या भाई, क्यों नहीं सकते, एकजुट हो गए तो आओगे।
लेकिन अ-, अभी हाल ही में अखिलेश यादव, मायावती, उन सबको बुलाया गया, वो कोई दिखा नहीं Rahul gandhi के साथ।
तो जब चुनाव होगा ना, जब ही तो आवेंगे, भी कहाँ साल पड़ा उसके आसपास ही आवेंगे।